सशिकाल जी स्वागतेतो अड़ा पंजाव अकेडमी ओनलेन देविच हाँ जी तो आज हम करेंगे हिंदी हिंदी की हमारी सेकंड क्लास है और आज का हमारा टॉपिक है राजभाशा हिंदी हाँ जी तो देखते हैं कि राजभाशा हिंदी क्या है सब्तंतर्ता प्राप्ति के पस्चात भारतिय सविधान निरमताओं ने हिंदी के महत्तव को सविकार करते हुए 14 सितंबर 1949 को सविधान के अनुशेद में देवनागरी लिप्पी में लिखी हिंदी को भारत संग की राजभाशा गोशित किया हाजी जो हुमारी भाशा थी उसे राजभाशा थी उसे कब गोशित किया तो गोशित किया था 14 सितंबर 1949 को और कौन से अनुशेद में 343 में देवनागरी लिप्पी में लिखी हिंदी को भारत संग की राजभाशा गोशित किया एक वार फिर देखलो सब्तंतरता प्राप्ति के पश्चात भारतिय सविधान निरमताओं ने हिंदी के महत्तब को सविकार करते हुए 14 सितंबर 1949 को सविधान के अनुशेद 343 में देवनागरी लिप्पी में लिखी हिंदी को भारत संग की भाशा भारत संग की राजभाशा गोशित किया निरमताओं मतलब जिसने सविधान लिखा था जिन्होंने सविधान को लिखा था हाँ जी उसके बाद है प्रति वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिप्स के रूप में मनाया जाता है हाँ जी प्रति वर्ष हर साल प्रति वर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिप्स के रूप में मनाया जाता है तो जे पूछते हैं कि हिंदी दिप्स कब मनाया जाता है तो प्रति वर्ष 14 सितंबर को मनाया जाता है हाँ जी उसके बाद है नेक्स्ट राज भाषा के रूप में हिंदी सरकारी कामकाल्स के रूप में परजोग की जाती है सरकारी कामकाल्स जैसे हमारे सरकार के कोई भी काम है चाए वो कोई भी नोटिस हो कोई भी काम हो तो राज भाषा के रूप में हिंदी ही उसमें जादा होती है मतलब हिंदी में ही वो होता है ठीक है कोई भी काम है वो हिंदी में होता है राज भाशा के रूप में हिंदी सरकारी कामकाज के रूप में परजोग की जाती है जो भी कामकाज है उसमें हिंदी भाशा परजोग की जाती है उसके बाद next सविधान की आठमी अनसूची में 14 भाषाओं को सिमलित किया गया है हाँ जी सविधान की आठमी अनसूची कुल अनसूचियां 12 है और जे अनसूची है हमारी आठमी अनसूची तो इसमें कितनी भाषाओं को सिमलित किया गया 14 भाषाओं को सिमलिट किया गया है हाँ जी तो वो कौन-कौन सी भाषाई हैं हम आगे पढ़ते हैं देखिए पहली है असम्या दूसरी उडिया तीसरी उर्दू चौत्थी करनट और पांचवी कश्मीरी शेमी गुजराती सात्मी तामिल आठमी तेलगू और नौमी पंजाब्वी दासमी बंगला ग्यारमी मराथी वारमी मलायलम तेरमी संस्क्रित और चौदमी हिंदी जे भाषाई हैं थी जो आठमी अनुसूच्ची में थी ये चौधा भाषाई हैं थी जो सिमलित की गई थी हांजी एक वार फिर देख लो सविधान की आठमी अनुसूची में चौधा भाशाओं को सिमलित किया गया है तो ये भाशाएं कौन-कौन सी हैं एक वार दबारा रपीट कर लेते हैं हांजी पहली असम्य, दूसरी उडिया, तीसरी उर्दू, चोथी कंडर, पांचमी कशमीरी, और शेमी गुजराती, सातमी तमिल, आठमी तैल्गू, नौमी पंचाबी, दासमी बंगला, ग्यारमी मराथी, और बारमी मलायलंग, तेरमी सांस्क्रिट, और चोदमी हिंदी इसमें से आपका कॉस्चिन आ सकता है कि इन में से आठमी अनसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं थी, ठीके जी, ऐसे आ सकता है कॉस्चिन, तो आपको जे चोदा की चोदा, वेरी इंपोर्डेंट है, इन्हें जाद करनी होंगी, हांजी उसके आगे नोट 21 सवीधान संशोधन उननी सो स्टार्ट्स दवारा सिंदी को शामिल किया गया था, हांजी तो वेरी इंपोर्डेंट है, इसे ध्यान से देखो, 21 सवीधान संशोधन उननी सो स्टार्ट्स दवारा सिंदी को शामिल किया गया था, तो जे हमारी पंदरमी भाषा है पंतरमी भाषा कौन सी है? सिंधी भाषा और कौन से सवीधान में इसे शामिल किया गया? 21 सवीधान में और 19 स्टार्टस दुआरा ठीके जी, कब किया गया? 19 स्टार्टस दुआरा हाँ जी हाँ जी आगे देखिए 71 सवीधान संशोधन अब आगया 71 सवीधान संशोधन 1992 में तीन भाषाएं जोड़ी गई 71 सवीधान संशोधन 1992 में तीन भाषाएं जोड़ी गई 1992 में आप बहुत में से आपका वर्डे होगा 1901 में कितनी भाशाएं जोड़ी गई? ऐसे कोश्चना सकता है तो कितनी जोड़ी गई? तीन जोड़ी गई और वो भाशाएं कौन सी थी? तो आगे देखते हैं हम कौन सी थी? नेपाली, कौंकनी, मनिपुरी नेपाली, कॉंकनी, मनिपुरी और कौन से सविधान द्वारा जोड़ी गई? कतर में सविधान द्वारा कब जोड़ी गई? 1901 में कितनी भाषाएं जोड़ी गई? तीन भाषाएं जोड़ी गई और कौन कौन सी थी वो? नेपाली, कॉंकनी और मनिपुरी हाँजी, next आगे देखिए वन में सविधान संशोधन वन में सविधान संशोधन 2003 में 4 भाशाएं जोड़ी गई हाँजी, ता 2003 में कितनी भाशाएं जोड़ी गई? 4 भाशाएं जोड़ी गई कौन से सविधान में? वन में सविधान में हाँजी, तो कौन कौन से जोड़ी गई 4 भाशाएं? मैथली, डोगरी बोडो, संथाली मैथली, डोगरी बोडो, संथाली जह भाशाएं थी हाँजी, तो कुल कितनी भाशाएं हैं? 22 भाशाएं हैं हिंदी भाषा की विशेश्ताईं और परकिती इसके बारे में देखते हैं भाषा प्रत्यक संपत्ति नहीं है हां जी क्या लिखा हैं फर्स्ट लाइन में भाषा प्रत्यक संपत्ति नहीं है प्रत्यक संपत्ति मतलब जे सीखनी पड़ती है जैसे बच्चा जनम लेता है वो जनम के समय तो भाषा नहीं न सीख कराता समाज में आता है, बोलना सीखता है, लिखना सीखता है, पढ़ना सीखता है फिर ही उसे पूरी भाषा का ज्ञान होता है तो इसलिए लिखा है कि भाशा परत्यक संपत्ती नहीं है इसे सीखना पड़ता है उसके बाद नेक्स्ट है भाशा अर्जित संपत्ती है वही पॉइंट है देखो भाशा अर्जित संपत्ती है इसे सीखना पड़ता है ठीक है जी, भाषा को अर्जित करना पड़ता है, भाषा का कोई अंतिम सबरूप नहीं है, भाषा कठिनता से सरलता की और जाती है, भाषा कठिनता से सरलता की और जाती है, कठिनता से सरलता की और देखो जब हम बाशा सीखते हैं जब हम पढ़ना सीखते हैं तो बहुत मुश्किल लगता है हमें कि ये क्या है कैसे है कुछ भी पता नहीं चलता है ना जब दीरे दीरे हम उसे सीख जाते हैं तो वो जो हमें बहुत मतलब कठिन लगता है तो वो दीरे-दीरे हमें सरलता का रूप देता है फिर बाद में लगता है कि इसमें तो कुछ भी नहीं था भाशा कठिनता से सरलता की और जाती है मतलब पहले जो हम सीखते हैं वो कठिन लगता है लेकिन जब हम सीख जाते हैं तो वो बहुत सरल बन जाता है इसलिए लिखा है कि भाषा कठिनता से सरलता की ओर जाती है हां जी, next question भाषा का अर्जन अनुकर्ण द्वारा होता है भाषा का अर्जन अनुकर्ण द्वारा होता है अनुकर्ण दवारा मतलब देख कर सीखना किसी चीज को अनुकर्ण सीखना ही होता है ठीक है जी नकल करना सीखना नकल करना अनुकर्ण किसी की नकल करके सीखना भाशा का आर्चन अनुकर्ण दवारा होता है प्रतेक भाशा की बंगोलिक एंवम इतहासिक सीमा होती है हां जी देखो उने एक इतिहास बग्यारा लिखे हैं ठीक है जी प्रतेक भाशा की बंगोलिक एंवम इतहासिक सीमा होती है हां जी आगे देखो भाशा के विविदरू भाशा के विविदरू तो पहले देखते हैं मूल भाषा हाँ जी मूल भाषा जिस भाषा से अन्य अनेक भाषाई निकलती हो जिस भाषा से अन्य अनेक भाषाई निकलती हो जैसे संस्कृत से हमारी हिंदी भाषा निकली है ठीके जी तथा जिसके किसी अन्य भाषा से निकलने का पता नहीं हो लेकिन संस्कृत जो भाषा है हमें उसका कुछ पता नहीं है कि वो कहां से निकली है हिंदी का तो हमें पता है कि ये संस्कृत से निकली है लेकिन संस्कृत का तो हमें नहीं पता है कि ये कहां से निकली है ठीक है जी एक बार दवारा देखों मूल भाशा जिस भाशा से अन्य अनेक भाशाई निकलती हो तथा जिसके किसी अन्य भाशा से निकलने का पता ने हो जैसे संस्कृत उसके बार राज भाशा किसी राज्य दवारा विचार विन्यम के साधन के रूप में सविकर्थ भाशा को राज्य भाशा कहते हैं आपस में अदान परदान करना बातशीत करना ठीक है जी राज्य भाशा कहते हैं आज संपूर्ण देश में वविन राज्याओं में विवाजित हैं और परतेक राज्य की राज्य कार्या चलाने के लिए एक भाशा है जह भाशा राज्य भाशा कहलाती है हाँ जी एक बार दवारा देखों किसी राज्य दवारा विचार वेनियम के साधन के रूप में सविकर्त भाशा को राज्य भाशा कहते हैं आज संपूरन देश में बविन राज्याओं में विवाजित हैं और परतेक राज्य की राज्य कार्या चलाने के लिए एक भाशा है हां जी जैसे राजय कारेच लाने के लिए एक भाषा है जैसे आप देखोगे कि पंजाब की राजभाषा पंजाबी है और जो भी काम करना होता है वो पंजाबी में होता है जो सरकारी काम काज करने होते है ना पंजाब में कोई भी नोटिस है कोई भी काम है जो सरकारी काम है तो वो पंजाबी में होगा जै भाशा राज जै भाशा कहलाती है हां जी जैसे जहां पर लिखा भी हुआ है देखो आगे पंजाबी लिखा हुआ है बच्चे जे पंजाबी नहीं है जे पंजाब है ठीक है लिखने में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई जे बात है जे कि पंजाब की राजवाशा पंजाबी होती है राश्टर भाशा जां राजवाशा राश्टर भाशा जां राजवाशा जे एक ही बात है चाहि राश्टर भाशा कहलो चाहि राजवाशा कहलो जब किसी भाषा को समसत राष्टर की भाषा मान ली जाती है तब वह राष्टर भाषा कहलाती है किसी राष्टर में सर्व जानिक रूप से पर्युक्त होने वाली भाषा जिसका परजोग समपूर्ण राष्टर में किया जाता है राष्टर भाषा कहलाती है आज हमारी जो हिंदी है जे भारत की राष्टर भाषा है जो हमारी हिंदी है ये भारत की राष्टर भाषा है लेकिन सविधान में इसका नाम राज भाषा से जाना जाता है हांजी तो सविधान में इसका नाम किस से जाना जाता है राज भाशा से जाना जाता है ठीके ची आगे देखो अंतर राश्ट्रिय भाशा हांजी अंतर राश्ट्रिय भाशा क्या होती है देखती है जैसे अंग्रेजी भाषा है अंग्रेजी भाषा हमारे भी जहां बोली जाती है और अपने में तो बोली जानी जानी है ठीक है जी तो उसका प्रजोग एक से ज़्यादा राष्ट्रों में होने लगता है यसे हमारे भी बोलते है तो उसे अंतराष्ट्रिय भाषा का पद प्रापत होता है जो भाशा एक से अधिक राश्ट्रों में होने लगती है ठीक है बूली जाती है तो उसे अंतराश्ट्रिय भाशा का पद प्रापत होता है जैसे मैंने आपको बताई दिया अंग्रेजी भाशा हांजी एक बार फिर देख लो शासन जा अन्ये किसी अभाव से जब किसी भाशा का परजोग एक से अधिक राश्ट्रों में होने लगता है तो उसे अंतराश्ट्रिय भाशा का पद प्रापत होता है यैसे अंग्रेजी भाशा हांजी तो कुस कॉस्ट्धन है आगे हमारे वो देखिये जे कॉस्ट्धन बहुत इमपोर्डेन्ट कॉस्ट्धन है इसे ध्यान से देखिये तो देखिये फーस्ट कॉस्ट्धन हिंदी किस भाषा का शवद है हिंदी किस भाषा का शवद है तो किस भाषा का शवद है हिंदी फार्सिसी भाषा का next question हिंदी नाम किस ने दिया बहुत important question है जे हिंदी नाम किस ने दिया तो हिंदी नाम किस ने दिया था इरानियों ने दिया था हाँ जी हिंदी नाम किस ने दिया इरानियों ने हिंदी किस शावद का विगड़ा हुआ रूप है हिंदी किस शावद का विगड़ा हुआ रूप है तो किस शावद का विगड़ा हुआ रूप है हिंदी सिंदी का हाँ जी सिंदी का विगड़ा हुआ रूप है किया गया हिंदी को राज भाषा कब घोशित किया गया तो कब घोशित किया गया था 14 सितंबर 1949 को हाँ जी 14 सितंबर 1949 को घोशित किया गया हमारे विश्यव में पहले नंबर पर कौन सी भाषा बोली जाती है जो पहले नंबर पर पूछी है कि कौन सी भाषा बोली जाती है हमारे विश्यव में और जो हमारे हिंदी भाषा है वो हमारे विश्यव में तीसरे नंबर पर बोली जाती है ठीक है जी लेकिन इन्हों ने पूछा हैं कि हमारे विश्यव में पहले नंबर पर कौन सी भाषा बोली जाती है तो कौन सी भाषा बोली जाती है चिन्नी भाषा हाँ जी तो हमारे विश्यव में पहले नंबर पर चिन्नी भाषा बोली जाती है हमारे विश्यब में दूसरे नंबर पर कौन सी भशा बोली जाती है अगर पहले नंबर पर पूछें हमारे विश्यब में कौन सी भशा बोली जाती है तो चीनी भशा और दूसरे नंबर पर बोले तो अंग्रेजी भशा और तीसरे नंबर पर बोले तो हमारी हिंदी भशा और ऐसा भी पूछ सकते हैं कि हमारी Hindi भाषा मतलब हमारे विशव में कौन से नंबर पर बोली जाती है तो तीसरी नंबर पर बोली जाती है ऐसा भी पूछ सकते हैं Eazzaminer कैसा भी पूछ सकते हैं हांजी next question हिंदी शावद का भाशा के आर्थ में सबसे पहला पर जो किस ने किया था हाँ जी हिंदी शावद का भाशा के आर्थ में सबसे पहला पर जो किस ने किया था तो सबसे पहला पर जो किस ने किया था वई मुसल्मानों ने किस ने किया था मुसल्मानों ने एक बार फिर देखों, हिंदी शावद का भाषा के आर्थ में सबसे पहला परजोग किस ने किया था, तो ये किया था मुसल्मानों ने नेक्स्ट कॉस्चन और लास्ट कॉस्चन है जे देव नागरी लिप्पी का विकास किस लिप्पी से हुआ? हांजी, देव नागरी लिप्पी का विकास किस लिप्पी से हुआ? देव नागरी लिप्पी हमारी हिंदी की लिप्पी है वही देव नागरी, पता है न सभी को हमारी हिंदी की लिप्पी कॉन सी है? देव नागरी हाँ जी तो वही पूछाए इन्होंने कि देवनागरी लिप्पी का विकास किस लिप्पी से हुआ है तो इसका उत्तर है ब्रह्मी लिप्पी हाँ जी तो किस से हुआ है ब्रह्मी लिप्पी से उसके वाद हम करेंगे वर्न विचार क्या करेंगे वर्न विचार बहुत ही important है ध्यान से दिखो वही हाजी तो देखिए चलते हैं आगे करते हैं हम बर्ण विचार भाशा की सबसे चोटी इकाई क्या है क्या लिखा है कि भाशा की सबसे चोटी इकाई क्या है तो भाशा की सबसे छोटी इकाई धवनी है भई धवनी धवनी मतला आवाज जो हमारे मुझे आवाज निकलती है हम कुछ भी बोलती है ठीक है? चाहे कुछ भी बोलो लेकिन आवाज निकलती है वो भी धवनी है हाँ जी इसके लिखित रूप को वर्न कहती है देखो इसके लिखित रूप को वर्न कहती है देखो जो भी हम बोलती है जैसे हमने बोला क क क्या है बोला तो वो धबनी है लेकिन जब हम उसी क को लिखते हैं तो वो वर्न बन जाता है क्या बन जाता है वो वर्न बन जबता है और बहुत बार जे question repeat होता है पेपरों में और पूछा जाता है कि भाशा की सबसे छोटी काई क्या है अगर उनमें option में आपको धबनी और वर्न दिया हो तो आप धबनी को टिक करोगे लेकिन अगर धबनी और वर्न देकर अगर उन्होंने जे दोनों लिखा हो कि दोनों है तो आप दोनों को टिक करोगे अगर धबनी ना दिया हो सिरफ वर्न दिया हो तो आप वर्न को टिक करोगे तो आप समझा आ गई मैं क्या कहना चाती हूं कि भाशा की सबसे छोटी काई धबनी है ठीक है जी अगर पेपर में धबनी ना लिखा हो वर्न लिखा हो तो आप वर्न को टेक करोगे लेकिन अगर धबनी लिखा हो तो पहला नंबर आप धबनी को दोगे ठीक है उसके बाद अगर धबनी और वर्न दोनों लिखा हो तो दोनों को आप्षन हो कि ये दोनों है तो वो दोनों कर्क्या होगे ठीक है जी हांजी अथवा वर्ण वह छोटी से छोटी दवनी है जो कान का विश्या है कान का विश्या है मतलब वर्ण जब हम बोलते हैं तो वो दूसरों के कान तक पहुंचती है आवास तभी तो हम समझ पाते हैं किसे क्या कहता है कान तक पहुंचती है इसलिए कहा गया है कि कान का विश्या है ठीक है सुनाई देता है मुझे कान से सुनाई देता है ना हमें जो कान से सुनाई देता है इसलिए इस दवनी को कहा गया है कि वर्ण वह छोटी से छोटी दवनी है ज जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते हां जी तो आगे क्या कहते हैं जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते हां जी इसके टुकडे नहीं किये जा सकते ठीक है जी एक वर फिर देख लो वर्न वह छोटी से छोटी दबनी है जो कान का विश्या है और जिसके टुकडे नहीं किये ज सकते हां जी तो है कौन-कौन कश Hai देखो आगे पहले हो गया दबनी जो आवाज हमारे मुन से निकलती है और फिर से कइन NOR पे हो गया वर्न जो हमारे मुख से निकली आवाज उसको हमने लिख दिया जैसे हमने लिखा क बोला क और फिर लिखा ठीक है वो वर्न बन गया उसके बाद होता है अक्षर जैसे हम दो वर्नों को जोड के कुछ लिखते हैं कुछ न कुछ उसका मतलब निकलता है वो अक्षर हो जाता है ठीक है जी तो इन में अंतर कि इन में क्या अंतर है हम आगे करेंगे देखते हैं कि इन में क्या अंतर है आपको अच्छे से समझा जाएगा सबसे पहले हम देखते हैं मुँ से उचारित मूँ से उचारित हमने आपको काफी बार बता दिया है कि मूँ से उचारित जो हम मूँ से शबद बोलते हैं कुछ ना कुछ बोलते हैं ठीक है जी उसे जो आवाज आती है बोलने से देखो जैसे हमने बोला अ, आ, क, ग, आदी दफनी है जो भी हमने बोला अपने मूँ से बोला और जिसकी आवाज क्या थी अ, आ, क, ग, आदी दफनी है ठीक है जी हाजी दबनी का मतलब आवाज होता है जै मैंने आपको काफी बार बता दिया है और आप इसे अच्छे से करो ठीक है जी उसके बाद हम करेंगे वर्न क्या है दबनी के बाद है वर्न दबनियों के लिखित रूप को वर्न कहते है दबनियों के लिखित रूप को वर्न कहते है उध्यारन के लिए जैसे हमने बोला और फिर लिखा फिर वोला क और फिर लिखा जो return में हो गया जो लिखती रूप में हो गया उसे कहती है वर्ण जब हम बोलते हैं तो वह धबनी होती है बहुत बार बता दिया आपको लेकिन जब हम लिखते हैं तो वह वर्ण बन जाते हैं जो आपको समझ अच्छी तरह से आ गया होगा मेरे हिसाल से और सबसे important बात क्या है कि इसके टुकडे नहीं होते इसके टुकडे नहीं होते जैसे हमने लिखा जह लिखा है आप देख रहे हो ठीक है इसके टुकडे नहीं होते जह अधूरे हैं जह पूरा नहीं लिखा हुआ अधूरा है ठीक है इसके टुकडे नहीं किये जा सकते इसे वर्न कहते हैं उसके बाद आ गया हमारा अक्षर क्या आ गया? हमारा अक्षर जो हमने थी करने थे ना पहले धवनी फिर वर् dolls और तीसरे क्या है? अक्षर भस जही आंत्र है इसमें जो अक्षर देखते हैं क्या है? किसी एक धवनी जहां धबनी समूं की उचारित नियुन्तम इकाई को अक्षर कहते हैं किसी एक धबनी जाद धबनी समूं की उचारित नियुन्तम को अक्षर कहते हैं अथवा वे छोटी से छोटी इकाई अक्षर है वे है छोटी से छोटी इकाई अक्षर है जिसका उचारन वाजू के एक जटके से होता है वाजू के एक जटके से जैसे हम एकदम कुछ बोलते हैं एकदम कुछ बोलते हैं यसे क्या, कैसे, जी, हाँ एक जटके से बोलते हैं इसी प्रकार से वै छोटी से छोटी इकाई अक्षर है जिसका उचारन वाजू के एक जटके से होता है जैसे देखो आ, जी, क्या, आम, अधी जैसे मैंने बताया था न कि एक जटके में जो बोला गया उसे अक्षर कहते है ठीक है जी हाँ जी जैसे आ, जी, क्या, आम, अधी एक बार फिर देखो वे छोटी से छोटी काई अक्षर है जिसका उचारन वाजू के एक जटके से होता है जैसे आ, जी, क्या, आ, अधी तो आपको जे टॉपिक अच्छे से समझ आ गया होगा मेरे हिसाब से हाँ जी हमने इसमें वर्न माला में वर्न विचार में जो किया है दवनी और वर्न और अक्षर ठीक है जी तो आज की क्लास हमारी इतनी ही थी तो आज की अच्चे जी